ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। तो बढ़ते हैं खबरों की ओर। एशिया आर्ट फेस्टिवल दो हज़ार बाईस का विशाल आयोजन राजधानी में एक और दो अप्रैल को होने जा रहा है, जिसमें सौ से ज़्यादा कलाकार हिस्सा ले रहे हैं। फेस्टिवल से ठीक पहले कलाकारों ने लेवे आर्ट प्रस्तुत कर कला महोत्सव की एक झलक दिखा दिया है। एशिया आर्ट फेस्टिवल में पेंटिंग्स, हस्तशिल्प, डिजिटल कला, मूर्तियां जैसे कलाओं को प्रदर्शित किया जाएगा। साथ ही समारोह में लाइव कॉन्सर्ट्स भी होना है, जिसमें कई दिग्गज कलाकार परफॉर्मेंस करेंगे।
छत्तीसगढ़ को कलाकारों का गढ़ माना जाता है। कला और संस्कृति के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ विश्व पटल पर अपना लोहा मनवा रहा है। इसी कड़ी में कला के सबसे बड़े उत्सव एशिया आर्ट फेस्टिवल का आगाज हो चुका है। कलाकारों की कला को तराशने के लिए जोहरी की आवश्यकता होती है और वह जोहरी है एशिया आर्ट फेस्टिवल के निदेशक और भारतीय कला के राजदूत ईशान भल्ला, जिन्होंने कलाकारों और उनके काम को प्रोत्साहित और सशक्त करने का बीड़ा उठाया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ के विजन के अनुरूप राजधानी में ईशान भल्ला ने एशिया आर्ट फेस्टिवल का आयोजन एक और दो अप्रैल को गौरव गार्डन में आयोजित किया है। इस फेस्टिवल में सौ से ज्यादा कलाकार, पचास से अधिक ब्रांड और दस से अधिक संस्थान शामिल होंगे। इसके साथ ही पेंटिंग्स, हस्तशिल्प, डिजिटल कला, मूर्तियां जैसे कलाओं को प्रदर्शित भी किया जाएगा। इसके अलावा कार्यक्रम में लाइव कंसर्ट्स भी होना है, जिसमें जस्सी गिल, कुतले खान, बब्बल राय जैसे दिग्गज कलाकार परफॉर्म करेंगे। एशिया आर्ट फेस्टिवल के उद्घाटन स्वागत समारोह के आयोजन के संबंध में फेस्टिवल के निदेशक ईशान भल्ला ने कहा कि इस आयोजन का उद्देश्य हमारी कला और संस्कृति के बहुमूल्य विरासत को संरक्षित करना है। एक कलाकार होने के नाते मैं इस कला के महोत्सव के माध्यम से कलाकारों और उनके काम को प्रोत्साहित और सशक्त करना चाहता हूं, जिसके लिए मैं और मेरी पूरी टीम प्रतिबद्ध है। उन्होंने आम लोगों से अपील करते हुए कहा कि इस आयोजन में ज्यादा से ज्यादा संख्या में आए और कलाकारों का मनोबल बढ़ाएं।
बिल्कुल सर, उतावला भी हो रहा है और इतने सारे कलाकार यहाँ इकट्ठे हुए हैं तो अच्छा ही कुछ होगा, तो एक्साइटमेंट भी बहुत ज़्यादा है और स्ट्रेस भी है, पर हमें पूरा भरोसा है छत्तीसगढ़ के कलाकारों पर कि बहुत अच्छा कार्यक्रम हो ही जाएगा और बाकी जनता का इतना सपोर्ट है, लोग इसमें आ रहे हैं, तो डेफिनेटली बहुत अच्छा प्रोग्राम होगा ही। सर, हम शोकेस सौ कलाकार कर रहे हैं इस बार एक्सक्लूसिवली। कुछ साढ़े तीन चार सौ रजिस्ट्रेशंस आए थे, तो हंड्रेड आर्टिस्ट्स को हम लोग आर्ट फेस्टिवल में एक प्लेटफॉर्म दे रहे हैं जिसमें से कि वो अपने आर्ट को सेल करेंगे। एंड अपार्ट फ्रॉम that पचास ब्रांड्स पचास ब्रांड्स भी इसको कवर कर रहे हैं।
एशिया आर्ट फेस्टिवल देश भर के कलाकारों को एक वैश्विक मंच प्रदान करने के लिए की गई एक पहल है, जहां विभिन्न क्षेत्रों में उभरते कलाकारों को अपने कला का प्रदर्शन करने का सुनहरा अवसर मिला है।
इस आर्ट फेस्टिवल में कला, शिल्प, फोटोग्राफी, नृत्य और संगीत जैसे रचनात्मक क्षेत्रों का भरपूर प्रदर्शन होगा। इसी की एक बानगी आर्ट महोत्सव के पहले ट्रायल के रूप में कलाकारों ने प्रदर्शित किया। नौसिखिया ग्रुप के कलाकारों द्वारा वेस्ट मटेरियल का उपयोग कर नई कलाकृति उकेरी गई, जिसमें युवा काफी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते दिखाई दिए। कपड़े के कतरनों से भी कलाकारों ने अपनी अभिव्यक्ति को काफी मेहनत कर पोर्ट्रेट पर उकेरा। साथ ही कुछ कलाकारों ने ग्राफिटी आर्ट का प्रदर्शन किया, जिसका विषय स्माइल यानी मुस्कुराहट रखा गया। इस आर्ट के संबंध में स्नेहा जैन ने विस्तृत जानकारी दी।
सर ये ग्राफिटी आर्ट हो रहा है, ये वॉल में ही होता है ग्राफिटी आर्ट। इसको बनाने में तीन से चार घंटे लगते हैं। तो ये लोगों एक पोर्ट्रेट एक बच्चे को ड्रॉ कर रहे हैं, जिसमें ये लोग मोटो इसका जो आएगा आउटकम वो है स्माइल। यहाँ पे एक कैप्शन जा रहा है स्माइल, सो जो भी ये देखे एक उसके चेहरे में खुशी आ जाए, स्माइल। तो ये हमारा ग्राफिटी का थीम है। एंड नौसिखिया आर्टिस्ट करके एक ग्रुप है जो इस ग्राफिटी आर्ट को कर रहा है।
साथ ही फ्लेक्स वेस्ट मटेरियल से भी कला का प्रदर्शन किया गया और उसे नया रूप दिया गया। नौसिखिया आर्ट के फाउंडर आशीष सिंह ने बताया कि राजधानी में जो फ्लैक्स डस्टबिन में फेंक दिया जाता है, उसी का उपयोग कर एक सुंदर मनमोहक कलाकृति उकेरी गई है।
सबसे पहले बता दूं कि ये पूरे वेस्ट मटेरियल से बना हुआ है और वेस्ट ऐसा चीज़ जो अभी रायपुर सिटी में बहुत ज़्यादा हो गया है, फ्लेक्स। हम बहुत ज़्यादा उससे परेशान थे, तो हमने उसका एक creative मीडियम निकाला और जितने भी उतरे हुए फ्लेक्स थे गवर्नमेंट के, प्राइवेट के, उन फ्लेक्स को कट कर करके हमने आर्ट वर्क बनाया है। आर्ट वर्क में जो है वो है हॉलीवुड की ग्रेटेस्ट एक्टर मर्लिन मुनरो, और इसको बनाने में हमने हंड्रेड मैन आवर्स दिए हैं। हम हैं नौसिखिया आर्ट टीम से।
खैरागढ़ विश्वविद्यालय से कला की शिक्षा प्राप्त करने के बाद ये युवा अब आर्ट फेस्टिवल में अपनी कला का प्रदर्शन करने जा रहे हैं। छत्तीसगढ़ के बलौदाबाजार जिले के अभिलाष देवांगन प्रकृति प्रेमी हैं। उन्होंने अपनी कला में प्रकृति को विशेष स्थान दिया है। अभिलाष के कलाकृतियों में प्रकृति का खास चित्रांकन भी दिखाई देता है। अभिलाष ने बताया कि बचपन से ही उन्हें कला के प्रति प्रेम था, यही कारण है कि अब इसी में ही वे रमे रहते हैं। आर्ट फेस्टिवल में अभिलाष अपने कला का प्रदर्शन करने जा रहे हैं, जिसे लेकर वो काफी उत्साहित हैं।
पेंटिंग मेरा सब्जेक्ट फीलिंग्स है, जो मैं फील करता हूँ, रिसेंटली फील, जैसे मेरे को नेचर से जो फील होता है ना, मैं वो फील वो पेंटिंग करता हूँ। और एक पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट पे ऐसा काम नहीं करता मैं। मेरे को लगता है कि अगर ऐसा सेल आउट होता है तो हमको एक एप्रिसिएशन मिलेगा कि हमको उस पैसे से फिर अच्छे से अच्छा पेंटिंग करने के लिए हमको थोड़ा मोटिवेट मिलेगा। फिर उस पैसे से कुछ अच्छे से पेंटिंग करके कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म में हम अपना पेंटिंग एग्जीबिशन करेंगे जिससे हम लोग आगे बढ़ेंगे। प्लेटफॉर्म है, एक एक स्टेज है जिससे रोज़गार मिल सकता है।
पेशे से इंजीनियर और कला प्रेमी अमिताभ तिवारी छत्तीसगढ़ के भिलाई से हैं। अमिताभ ने फाइन आर्ट में महारत हासिल की है। उन्हें यूरोपियन और इटालियन स्टाइल आर्ट पसंद है।
आर्ट फेस्टिवल में अमिताभ ने अपने द्वारा उकेरी गई कलाकृतियों को प्रदर्शित करने जा रहे हैं। उनका मानना है कि पाश्चात्य कला को भारतीय कला में समावेश यदि किया जाए तो लोगों का रुझान और बढ़ेगा।
मोस्टली uh, मेरा इंटरेस्ट जो है वो यूरोपियन और इटालियन स्टाइल में है। सो मैं मेरा अप्रोच ये रहेगा कि uh, मैं किसी तरह से उस स्टाइल को अपने Indian कल्चर और Indian uh, जो एपिक्स हैं, स्टोरीज़ हैं, उनके साथ कंबाइन कर सकूं। क्योंकि अगर आप देखेंगे कि uh, बहुत सारे बिब्लिकल स्टोरीज़ और you know Greek mythology पे बहुत सारी ऐसे रेनेसांस पेंटिंग्स हैं। मैं ये चाहता हूँ कि मैं उस इटालियन स्टाइल और रेनेसांस स्टाइल को Indian एपिक्स, Indian कल्चर और हमारी जो जो बड़े बड़े एपिक्स हैं उनको साथ में कंबाइन करके एक I mean multiple, because हमारा कल्चर बहुत रिच है, राइट। सो मैं इन दोनों स्टाइल को कंबाइन करके उस पर पेंटिंग्स बनाना चाहता हूँ।
एशियन आर्ट फेस्टिवल के ठीक पहले एक ट्रायल शो होने से कलाकारों के साथ साथ आम लोगों में भी उत्सुकता काफी बढ़ गई है। फेस्टिवल के पहले आयोजित ट्रेलर में मीडिया, ब्लॉगर्स, प्रदर्शकों और कुछ गणमान्य लोग मौजूद रहे। सयाजी होटल्स ग्रुप के रीजनल मैनेजर ने भी कलाकारों का हौसला बढ़ाते हुए फेस्टिवल में युवाओं के भागीदारी को प्रोत्साहित किया।
To be a part of Asia Arts Festival. We represent Sayaji Hotel and we had come down for a recce just to understand what is this art all about. But and uh, but I really am happy to see this hidden talent which has been presented over here by all the youngsters and aspiring artists. Fine arts is something which has really been not touched by any industry or by anybody else. People hardly take it as a professional or as a profession.
Asia art festival के निदेशक ईशान भल्ला को छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इस पहल के लिए बधाई दी है और कहा है कि छत्तीसगढ़ की राजधानी में एशिया कला महोत्सव दो हज़ार बाईस का मेजबानी करके हम सम्मानित महसूस कर रहे हैं। रायपुर से रफ्तार मीडिया के लिए स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।
तो इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आगे के अपडेट्स के लिए बने रहिए रफ्तार मीडिया के साथ। नमस्कार।